मेरे चनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए फिस एक नया वीडियो लेके आई हूं इस वीडियो में हम छोटे बेबी का लंगुण बनाना सीखेंगे मैं ने च्वकन का लिया है जो की रुमाल के साइज का है हुआते कि रुमाल प्रृमाल भी लिए सकते हैं तो हमने चौकन का किपड़ा अच्वकन का कपड़ा हूँ औरो फूर पत टी लेनां अपने अनुसार कट कर सकते हुआ है और एक हमने छोटे प्ठ्टे लिए और देखेकज जो हमने सीधा की तरफ कपड़ा है यह हमारा ओ την की तरफ है तो हमें क्या करना है शके को इस सनकराना उपढ़ाना है अब हमें इसका measurement लेना है तो measurement यहां से जहां हमारा यह last का एक कोना है इस तरह हमें देखिए last का कोना है जो यहां पर रखना है और इसे क्या करना है देखिए यहां पर नापना है तो यह measurement में 14 इंच यहां का है तो 14 इंच हमारा यहां भी आना चाहिए तो इसको इस तरह फिर घुमाना है फिर हमें यहां का भी measurement ले लेना इस तरह इसको रखना है और फिर हमें फिर यहां का measurement लेखे 14 इंच हमारा यह भी तो 14 इंच यहां है तो 14 इंच हमारा यहां भी होना चाहिए अब हमने जो यह पट्टी लिया है तो सबसे पहले हम इस पट् इसके उपर रखना है फिर इसके उपर करके एक फोल्ड ये तीसरा फोल्ड हमने करना है तो देखिए पहला हमने क्या किया है एक फोल्ड हमने यहां किया है दूसरा फोल्ड इसके उपर हाना आलका साइस को टच करना बस और तीसरा हमने इसके उपर लिए इसी तरह हमें ये प ऐखें हैं हदखें कि दली है है दिधिए मेरे दू यूदा नमी पट्टी कि यूद्ट इहां तयार कर लिए इस तरह हमें च्छोटी वारी इंचिक ढूयार कर सकते हैं कि 열ंद मारा इसका भूँ एक फोल्ड इधर करना है और देखे तीन कप्डे को लें कि़िये अके यृड करना है यह जोsın। कपड अंदर के एक डोरी को रहा है阻ने के बद तरह करना एक डोरी लें ये इसके अंदर से देखिए, जो हमारा फुला फिसे में पट्टी खुला हुआ है, इसके अंदर ये पट्टी को इस तरह रखना है, और इसके बाद इस कपड़े को इस तरह फोड कर देना है, इस तरह इस पट्टी को अंदर की तरफ रखना है, और इसके उपर से एक यहां के लिए हैं बूदर मिया जो में और आप यह भी इंदर के तरह यहां अदर के लगाना है ठोड़ी सी जगा हमें चोड़ना है सीधा करने के लिए तो चलिए यहां इस तरह डोरी लगाके इसको रख लेंगे अंदर की तरफ करके यह अंदर की तरफ हमने यह डूरी को इस तरह इसको रख लिया है अब इसके उपर हम ऐसे तीर्ची सिलाई लगा देंगे थोड़ा सा जगा में छोड़ना है लगा लिया लोग oppressाnya और यहां पर यहां पर को दाभ सिलाई लगाना है और दाबक की तरफ लगाना है तीनों तरफ से उसके बाद हम उसको जोड़ेंगे छोटे पड़ेंगे देखिए हमने ये तीनों तरफ से दाब सिलाई लगा लिया है यहां हमने छोड़ा है अब हमें क्या करना है इस कपड़े को इस तरह थोड़ा सा अंदर की तरफ फोल्ड करना है इस तरह हमें अंदर की तरफ फोल्ड करना है इस कपड़े को इस तरह इसका नोग बना लेना है हमें और इसके इस तरह अब इसके उपर हम सिलाई लगा देंगे देखे इस तरह हमें अच्छे से कपड़े को इसमें फोड करके इसके उपर सिलाई लगा लेना है सिलाई लगाने के बाद इस पट्टी को यहां पर हमें जोड़ देना इस तरह तो पहले मैं आपको सिलाई लगा के दिखा देती हूं देखिए इसको इस कपड़े है इसको अच्छे से यहां पकड़ना है देखिए इस तरह अब इसको सिलाई लगा देते हैं अब हमें इसे क्या करना इस पट्टी को यहां पर इस तरह रखना है और इसके उपर एक सिलाई लगा देना है इस पट्टी को देखे इस तरह ऐसे रखके इसके उपर एक सिलाई लगाना है बजबूती से ताकि यह निकले ना कि हुआánt कि टी शोटी वाली पट्टी इसको मैंने यहां पर सिलके al कर दिया इसी तरह हमेंぁ तीनों पट्टी लगाना है और डेखें विशंधी को तयार किया है अगर आप मेरे चैनल पर है तो प्लीज मेरे चैनल को इपकर सब्सक्राइब कर देए विडियो को पूरा देखें लाइक करें और कमेंट करना ना भूलें कि मेरी बताई गई छोटे बेबी की जो लंगोट है वो आपको कैसी लगी थेंक यूँ